कैसे हैं आप साथ उम्मीद करते हूं आप लोग अच्छे होंगे आज आपकी वर्क्षीट नमर 6 है इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए डेर डाल दीजिए क्लास सब्जेक्ट अपना नाम अपने टीचर कर नाम निख लीजिए यह आपकी साइंस की वर्क्षीट है तो इसे इंग्रिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में बनाऊंगी आज हम लोग पढ़ेंगे नूट्रिशन इन एनिमल्स जानवरों में नूट्रिशन कैसे आता है कैसे पोशक तत्वात है और इसकी के साथ हमारा सब टॉपिक जो होगा वहोगा डाइजिशन यानि पीशन इस एक फिश को खा रहा है ठेक है अब यहाँ पहली आपसे सवाल पूछती है वाय डू एनिमल इसलीटी यानि की जानवर है वो खाना क्यों खाते हैं वह कहां से अपने खाने को प्राप्त करते हैं तो देकि जो पहली के सवाल है इनके जवाब यहां में दिये गए पढ़ लेते हैं पहला आपको लिक्या है इनिमल गैट दिया स्मिक फॉट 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 फॉट्ट फॉट फॉट्वॉर्स अद अधर डिरेक्ली बाइटिंग निमल्स दैड एट प्लांट्स एजनिवर्स एंड सम्मेज़ इत ऊहते हैं यहां बोलते हैं कि कुछ जानवर ऐ को खाते हैं उननीमद को खाते हैं जो पहले से पांव आचा है जो बहु पोनेमेल्स को खाते हैं उनको मुंग ऑपनिवॉरस बोलते हैं अगे यह देखिए यहां कहा लिखा है all living organism यानि कि सारे जानदार चीज़े including humans यानि इनसानों को भी अगर हम जोडने required food for growth यानि बढ़ने के लिए उन्हें खाने की जरौत होती है repair अपने आपकी जो body है उसको repair करने के लिए या functioning of body यानि body का function करने के लिए उन्हें किसकी जरौत होती है यह खाने की जरौत होती है nutrition includes अब देखें nutrition जो है वो क्या includes करता है nutrient requirement mode of intake of food and eater utilization in the body यानि की nutrition में यह सारे चीज़ें आ जाती है कि जो nutrition हमें जरूरत है वो किस तरह से हम उसको खाते हैं खाने के जरीए या कैसे भी हम उसके कैसे ले रहे हैं और किस तरह से उसको utilize कर रहे है body में यह सारे चीज़े nutrition के अंदर include हो जाती है अब देखें है nutrition के बारे में लेखा है कि nutrition है क्या तो देखें है component of foods यानि वो foods जो components है food के अंदर मौझूद है उनको हम क्या बोलते है nutrient बोलते है such as carbohydrate, fat and protein are very important of energy and growth of the body यानि की carbohydrate, fat, protein ये सारी चीज़े बहुत important है किसलिए energy के लिए या हमारी body को बढ़ने के लिए but these components लेकिन ये components of foods such as carbohydrate are complex substance यानि की इसमें इक components यानि कौन सा carbohydrate ये थोड़ा complex substance है इसको direct look, body absorb नहीं कर पाती है लिए इसको direct look, body absorb नहीं कर पाती है लिए इसको simple substance के बीच में क्या कर आता है तोड़ा जाता है ठीक है अब यहां देखिए आपको आगे लिखा है कि digestion किसे कहते है तदा breakdown of the complex component यानि कि वो component जो complex है याली जैसे आपका carbohydrate उसको जब छोटे-छोटे form में तोड़ाता है into food into simpler substance में तोड़ा जाता है इसको हम लोग क्या बोलते है ठीक है अब यहां question दिया गया है question number first दिया गया है write the name of the three animals which eat plant अब आपको तीन ऐसे जैनवरों के नाम लिखने है जो plants को खाते हैं तो चले इस कांसा देखते हैं तो आप आंसा लिखेंगे cow, goat and horse are three animals which eat plants यानि कि यह तीन वो जानवर है जो plants को खाते हैं कर लेंगे आप चल और dash of the body यानि कि यहां पर दो चीज़ी आएंगी कौन कौन सी चलिए इसका answer देखते हैं तो इसमें पहले में आजाएगा carbohydrate और fat यह हमारे energy के लिए होता है जबकि protein जो होता है वह हमारे growth of the body यानि कि body के शरीर के बढ़ने के लिए होता है कर लेंगे चलिए आगे पढ़ते now your next question is what do you understand what do you mean by digestion का क्या मतलब है इससे आप क्या समझते तो चलिए देखते हैं आपका answer है इसका कि जो आपके complex substance होते हैं complex components होते हैं उनको simpler substance में convert करते हैं तोड़ते हैं वही digestion कहलाता है ठीके उनका टूटना breakdown होना ठीके यह हम खुद नहीं करते हैं यह हमारा शरीर now your last question is why are nutrients needed for animals याने की animals के लिए nutrition जो है वो क्यों ज़रूरी है तो देखें न्यूट्रिशन अनिमल्स हो प्लांट्स हो मैंन हो कोई भी हो हर किसी के लिए important है लेकिन question पूछा गया है कि जानवरों के लिए क्यों important है तो चलिए इसका answer देखते हैं तो देखें यहां लिखें इसके लावा अपनी बॉड़ी के functioning के लिए ठीक है इन सब चीजों के लिए क्या जरूरी है खाने की ज़रूरत होती है तो आप इसे कर सकते हैं चले तो आची वर्कशिट को यह खत्म करते हैं अच्की वीडियो में बसेते हैं अगर आपका माई वीडियो पसना आई हो तो प्लीज इसे लाइक को शूयर करें अगर भी तक आपने मैचना को सिस्क्राइब करें तो प्लीज मैचना को सिस्क्राइब करें थैंकी फो वाचिंग